Happiest Mind IPO. अगर आपने इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम सुना होगा तो आप सभी के मुँह में पानी आ गया होगा, जो अभी इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है। आईपीओ मंडे को लॉन्च हो रहा है, तो उससे पहले जान लेते हैं कि आईपीओ में कैसे अप्लाई करना है और कंपनी की खासियत क्या है, क्या इस आईपीओ में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अपस्टॉक का अकाउंट अगर आपने ओपन कर लिया है तो आप इसमें अपस्टॉक के थ्रू पैसा लगा सकते हैं, लेकिन मेरे कई दोस्त हैं जो अपस्टॉक में नहीं ओपन कर पाए, तो उनके लिए मैंने एंजल ब्रोकिंग लाया और एंजल ब्रोकिंग में भी अगर कोई नहीं ओपन कर पा रहे तो वो फाइव पैसा डॉट कॉम में भी ओपन कर सकते हैं। मेरा तो उन्होंने वेलकम कर दिया, अब आपका भी वेलकम ड्यू है। जैसे मेरा वेलकम किया वैसे भी आपका भी वेलकम करेंगे। अकाउंट फाइव पैसा में आप कैसे ओपन कर सकते हैं? अगर आपके मोबाइल नंबर जो है आधार से लिंक नहीं है तो आप पूरा फॉर्म कंप्लीट करके उसका प्रिंट आउट लेके उनके ऑफिस के एड्रेस पे कोरियर रवाना कर दीजिए और साथ में अपनी जो स्लिप है, जो कोरियर की रिसिप्ट है, वो व्हाट्सअप या ईमेल उनको कर देंगे तो आपका अकाउंट जो है तुरंत जो है वो चालू कर देंगे। आप आईपीओ में पैसा लगाने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो ये मुझे सबसे अच्छा प्लस पॉइंट लगा, क्योंकि मेरे कई दोस्त जो है अपस्टॉक में और एंजल में ये बेनिफिट नहीं उठा पाए और वो रह गए थे, तो मैंने उनके लिए एक नई फैसिलिटी जो है वो ले आया हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको सभी का मिल जाएगा। कोशिश कीजिएगा लिंक को क्लिक करके ही आगे बढ़ें, ताकि अगर आपको कोई दिक्कत आए तो मैं उसको सॉर्ट आउट भी करवा सकूं। अब happiest minds IPO, mindful IT company है, इनके प्रमोटर कौन है एक बार आप नज़र मार लीजिए स्क्रीन पे। Board of directors mister Ashok Soota, ये जो है लीड कर रहे हैं कंपनी को as a chairman executive director. काफ़ी अच्छा प्रोफाइल है, आप स्क्रीन पे देख भी सकते हैं। मैंने काफ़ी इंफॉर्मेशन इस कंपनी की जो है एक तो रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस से लाई है और काफ़ी अदर सोर्सेज से भी लाई है। कंपनी काफ़ी अच्छा कर सकती है आने वाले टाइम में। अशोक सूटा जो हैं ये प्रमोटर हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और डायरेक्टर हैं कंपनी के। बैचलर्स डिग्री है इनके पास इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की। इससे पहले ये माइंडट्री के साथ थे और विप्रो के साथ थे, और जब इन्होंने माइंडट्री छोड़ी और उसके बाद इन्होंने अपना जो है वेंचर स्टार्ट किया। काफ़ी अवार्ड्स भी हैं इनको मिले हुए, golden peacock award, electronics man of the year award और दूसरे काफ़ी भी अवार्ड हैं और कई एसोसिएशंस को भी ये लीड कर रहे हैं। अब देखते हैं कि कंपनी का आईपीओ कैसे काम कर सकता है और इसकी रिटर्न क्या आ सकती है, लेकिन उससे पहले हमें रिस्क, रिस्क फैक्टर पे नज़र डालनी पड़ेगी जिसको हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए। Risk related to our business, इन्होंने बताया कि बिजनेस जो है ये यूनाइटेड स्टेट्स में जो कस्टमर हैं इनके ऊपर काफ़ी डिपेंड करता है। अगर वहाँ पे इकोनॉमिक कंडीशन में कुछ इफेक्ट हुआ आने वाले समय में तो इनके रेवेन्यूज, ऑपरेशंस और फाइनेंशियल कंडीशंस में भी असर उसका देखने को मिल सकता है। वहीं कुछ और रिस्क फैक्टर भी हैं जो एक एक करके आप स्क्रीन पे देख भी सकते हैं। जैसे इन्होंने अपनी ग्रोथ को लेके कहा है कि हमारी ग्रोथ जो है वो मैनेजमेंट पर्सनल पे डिपेंड करती है और अगर उसमें कोई चेंज होता है तो या उनकी मैन पावर में कोई चेंज होता है या आने वाले समय में कोई उनका एम्प्लॉय नौकरी छोड़ के चला जाता है जो स्किल्ड मैन पावर है, क्योंकि IT industry जो है वो स्किल्ड मैन पावर पे के ऊपर ही डिपेंड करती है और इनका मैन पावर ही इनकी क्या है, असेट्स होते हैं। तो अगर इसमें कोई हेर फेर हुआ तो इसमें इनको शायद नुकसान देखने को मिल सकता है। उसके अलावा भी इन्होंने काफ़ी कुछ बताया है जो आप स्क्रीन पे कंटिन्यूस देख भी रहे होंगे या स्टिल करके आप देख सकते हैं। अभी और इन्होंने आगे एलेबोरेट किया है कि 31 मार्च 2018 में इनके पास तकरीबन 2000 से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ थे, जो 31 मार्च 2020 को नंबर बढ़ के जो हो गया 2439 का पहुंच गया है। अभी इसके अलावा अगर आप देखेंगे कि कंपनी की परफॉर्मेंस कैसी है, परफॉर्मेंस मुझे कंपनी की अच्छी लगी। वो कैसे, एक बार आप बैलेंस शीट पे नज़र मारिए कि इसकी बैलेंस शीट क्या कहती है। बैलेंस शीट अगर आप देखेंगे 31 मार्च 2018 को इनका लॉस था तकरीबन 224 मिलियन रुपीस का। यस, सारे फिगर मिलियन में हैं। तो 31 मार्च 2019 को ये 142 मिलियन रुपीस पहुंच गया और 31 मार्च 2020 को ये 717 मिलियन रुपीस पहुंच गया। काफ़ी अप्रिशिएबल है। इसके अलावा कंपनी पे को पे लीगल क्या बाइंडिंग हो सकती है, क्या कोई लिटिगेशन चल रही है, इस पे भी आपको नज़र रखनी चाहिए। कंपनी के अगेंस्ट सिर्फ एक केस चल रहा है जिसमें 37.7 मिलियन रुपीस की इन्वॉल्वमेंट है। अब ये केस क्या है, इसका नेचर क्या है, ये रेड हेरिंग प्रॉस्पेक्टस में डिटेल से दिया होगा, जो मैं ट्रैक आउट करने की कोशिश कर रहा था बट प्रॉस्पेक्टस काफ़ी लंबा था तो मैं नहीं कर पाया। इसके अलावा आप देखिए कि कंपनी के पास जो कस्टमर्स हैं वो बहुत अच्छे हैं। वो कैसे, वो एक बार आप देखिए कि कंपनी काम जो कर रही है वो मेजर इसका जो कोर है, जो फील्ड है, जो IT से रिलेटेड इनके फील्ड में कौन-कौन सी सेगमेंट, कौन-कौन से वर्टिकल को ये कैटर करती है, उसमें इन्वॉल्व है digital business services, product engineering services and infrastructure management and security services. इसके अलावा जो है डिजिटल टेक्नोलॉजीज में कुछ ऐसे वर्ड्स भी हैं जो शायद आज आप पहली बार देख सुन रहे होंगे, जैसे robotic process automation, software defined network networking, network function virtualization, big data and advance advance analytics, internet of things, जिसके ऊपर जो है आज रिलायंस इंडस्ट्रीज भी काफ़ी चर्चा में है इंटरनेट ऑफ थिंग्स को लेके, तो ये कंपनी भी एग्रेसिवली इसमें काम कर रही है। Cloud business process management and security, overall सारे ही वर्टिकल जो ये काम कर रही है, ये आने वाले समय में डिमांड है। तो मुझे लग रहा है कि कंपनी में आने वाले समय में एक ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी अच्छा देखने को मिल सकता है।
अभी एक बार आप क्लाइंट लिस्ट पे नज़र मारिए। क्लाइंट लिस्ट पे ये कुछ मैं देख रहा था तो पार्टनर्स में अमेजन वेब सर्विसेज, डेल हो गया, आईबीएम हो गया, तो पार्टनर अच्छे हैं, मैकफी हो गया। ऐसे इनकी लिस्ट काफ़ी लंबी है, तकरीबन 130 के लगभग पार्टनर हैं छोटे बड़े मिला के, जिससे इनको जो है रेवेन्यू आ रहा है। और पार्टनर क्योंकि छोटे बड़े मिक्स कैटेगरी की कंबाइन है, तो आने वाले टाइम में आप ये लिस्ट बड़ी होती हुए भी देखोगे, जैसे कंपनी का आईपीओ आएगा और कंपनी जो है और ज़्यादा सुर्खियों में आएगी। अभी अगर आप दोस्तों देखेंगे कि जो मुझे हैरानी हुई, शायद आपको भी होगी, हम लोगों को कभी इन्वेस्टमेंट का ऐसा मौका नहीं मिलता जैसे मौका जो है बड़े इन्वेस्टर को मिलता है, जो मैं कई बार अपने रिजर्वेशंस भी आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। कंपनी जो है फिलहाल अभी के लिए जो है एंकर इन्वेस्टर से तकरीबन प्री आईपीओ जो है उसमें 315 करोड़ रुपया जुटाने में कामयाब है, जिसमें कौन-कौन से हैं, जीआईसी प्राइवेट लिमिटेड है, अवेंडस कैपिटल है, सुमित नागर लेड मालाबार इन्वेस्टमेंट है, आईआईएफएल एसेट्स मैनेजमेंट लिमिटेड है। कुछ ऐसे नाम हैं जिन्होंने अभी जो है पैसा जो है कंपनी में फेथ किया है और लगाया है। एक सौ पैंसठ और छियासठ रुपये का प्राइस बैंड है, एक सौ छियासठ रुपये के हिसाब से। लेकिन इसमें आपको एक चीज़ है बड़ी इंटरेस्टिंग मिलेगी, तकरीबन प्रमोटर्स के पास ये जो शेयर थे वह तकरीबन 28-30 रुपए के रेट पे थे, और जो इनकी सेकंड कंपनी है जो अपना शेयर ऑफलोड कर रही है, तकरीबन 5 साल में कंपनी को बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है, वो कंपनी है जेपी मॉर्गन सीएमबीडी सेकंड। तो तकरीबन ये कंपनी जो है अपना पूरे का पूरा स्टेक निकाल रही है और 35 से 36 रुपए के बीच में ऐसा मैं देख रहा था कंपनी को अलॉटमेंट हुई थी, और कंपनी की अलॉटमेंट जो है देखिए आप कितने अच्छे रेट में निकल रही है। तकरीबन 5 साल का इन्वेस्टमेंट को इनको कितना अच्छा रिटर्न मिल गया है। अभी कंपनी जो है तकरीबन 700 करोड़ का आईपीओ है, जिसमें से 110 करोड़ के जो फ्रेश शेयर हैं और बाकी के जो शेयर आ रहे हैं, ये जैसा मैंने अभी आपको कहा कुछ जो अपना प्रमोटर हैं वो स्टेक ऑफलोड कर रहे हैं और कुछ जो है जेपी मॉर्गन अपना स्टेक ऑफलोड कर रहे हैं। अब हम जल्दी से देखते हैं कि कंपनी का ऑफर क्या है। अगर आप स्क्रीन पे देखेंगे क्यूआईबी के लिए 75% पोर्शन जो है रिजर्व है, नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के लिए 15% रिजर्व है और सबसे ज़्यादा निराशा जो है वो रिटेल इन्वेस्टर के लिए है, मात्र उनके लिए सिर्फ 10% ही रह गया है आईपीओ का साइज। तो 10% के लिए काफ़ी लड़ाई, काफ़ी मुशक्क़त होने वाली है। तो आपको मेरी एक सजेशन है कि मल्टीपल अकाउंट से आप अपनी एप्लीकेशन लगाइएगा ताकि आपको जो है कुछ ना कुछ अलॉटमेंट में मिल जाए। अगर एक सौ छियासठ रुपये की अलॉटमेंट है और ग्रे मार्केट का प्रीमियम डाल के चलें तो 50-60 रुपये की शायद लिस्टिंग गेन भी देखने को मिल सकती है। अगर 17 तारीख जब इसकी लिस्टिंग डेट है, तब तक कोई वर्ल्ड मार्केट में बड़ी हलचल नहीं हुई तो नहीं तो एसबीआई के जो आईपीओ था एसबीआई कार्ड का वैसा हाल ना हो जाए। फिलहाल अभी जो है मार्केट का रुझान अच्छा है। सात तारीख को ओपन हो रहा है, आप स्क्रीन पे देखिए, नौ तारीख को क्लोज हो रहा है, चौदह तारीख को अलॉटमेंट है, पंद्रह तारीख को रिफंड हो जाएंगे, पंद्रह तारीख को ही आपके अकाउंट में जिस जिसको अलॉटमेंट होगी शेयर आ जाएंगे और सत्रह तारीख से आप मुनाफा जो है अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब मिनिमम जो है एक लॉट है जिसमें 90 शेयर हैं, उसके लिए आपको चौदह हज़ार नौ सौ चालीस रुपये चाहिए। दो लाख रुपए तक जो है रिटेल मैक्सिमम कैपिटल इन्वेस्ट कर सकता है एक सिंगल इन्वेस्टर, तो वो तेरह लॉट अप्लाई कर सकता है, जिसके लिए one lakh ninety four thousand two hundred twenty rupees की आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो आप जो है अपने अकाउंट से डायरेक्ट जो है एसबा के थ्रू भी इसको कर सकते हैं। अभी इसके अलावा आप देखेंगे फेस वैल्यू जो है स्क्रीन पे आप देख भी सकते हैं, दो रुपये की है। आईपीओ का जो प्राइस है एक सौ पैंसठ से एक सौ छियासठ रुपये है। मार्केट लॉट और मिनिमम क्वांटिटी दी है और बीएसई और एनएसई पे भी ये लिस्ट होगा। अब जो इसके बुक लीड मैनेजर्स हैं जो इसको हैंडल कर रहे हैं, उनका जितने भी उन्होंने इशू लाए हैं तकरीबन 11 लाए हैं, 11 में से 5 जो हैं वो बिलो प्राइस पे लिस्ट हुए हैं। ये थोड़ी सी शायद जो ट्रैक रिकॉर्ड देखते हैं उनको निराशा हो, लेकिन निराश होने की बात नहीं है। अगर आपको ये आईपीओ मिलता है, अलॉटमेंट होती है, तो आपको ज़रूर इसमें मुनाफा हो सकता है। इसके अलावा एक और चीज़ है PE ratio, price earning ratio जो 31 है, जो इंडस्ट्री का एवरेज जो सेम दूसरी कंपनीज है उनका 26.9 है, लेकिन आईपीओ है, आईपीओ में तो आपकी किस्मत चमक सकती है अगर आपको मिल, मिल जाए तो। कंपनी नई है, अगर आप होल्ड करके चलेंगे आपको ज़रूर इसमें मुनाफा आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा, एज पर जो कंपनी काम कर रही है और कंपनी में बड़े इन्वेस्टर्स का जो है वो इंटरेस्ट भी जाहिर करता है कि आने वाले टाइम में ये कंपनी जो है काफ़ी अच्छा कर सकती है। तो अगर आप आईपीओ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और आपका डीमैट अकाउंट नहीं है जो कंपलसरी है आपको अलॉटमेंट के लिए, तो आप नीचे दिए हुए लिंक्स में क्लिक करके फिलहाल अभी आपके पास दो दिन है, मंडे को आईपीओ होगा, ट्यूसडे और वेडनेसडे तीन दिन चलेगा, तो आप अभी फ़ौरन जो है अपना अकाउंट ओपन कर लीजिए, किसी भी माध्यम से लिंक में क्लिक कीजिए और डायरेक्ट जो है फॉर्मेलिटी कंप्लीट कीजिए और आईपीओ के लिए एलिजिबल होइए। इसी के साथ दोस्तों मैं ये एनालिसिस यहीं ख़त्म करना चाहता हूँ। उम्मीद है कि आपको फ़ायदा होगा। मेरी रिकमेंडेशन है पैसा लगा लीजिए शायद, और अगर होल्डिंग रख सकते हैं होल्डिंग को रखिए, नहीं तो जो है आईपीओ का गेन जो है वो तो आप ले ही सकते हैं। दस परसेंट पंद्रह परसेंट का जो है प्रीमियम आपको फिर भी लिस्टिंग वाले दिन में मिल जाएगा। अगर आप दस पंद्रह परसेंट भी आपको एक दो दिन या दस दिन की रिटर्न मिल जाए तो ये बैड नहीं है। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद।